वेलकम में यूटूब चेल Is ऐसे आप उमेद करते हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे से करने और मेरी लाइफ बर्बार दो चुकी है ऐक दम कि आ गई है मेरी मन्मे के घर परن कर शोका है وर्लोग смерть अफिच वह कि इनी कॉत हbereा है मुझे पता है कि वीडियो थोड़ा लेट हो गया है और आप लोगों को बहुत इंतजार होगा मेरे वीडियो का तो आपको भी पता है जैसे कि इतने लड़ाई हुई है इतना दंगा हुआ है मैं मेरे मम्मे के घर में आ गई हूँ सारे रिष्टे नादे खतम कर दिया है मैंने कुछ नहीं बचा अब हमारे लाइफ में सिर्फ लौनने के सिवाए कुछ नहीं बचा तो बात ऐसी हुई थी कि रात को आ गए थे वो और मैंने रात की तो बात में आपको बताई थी तो सुबह की बात ऐसा हुआ कि जैसे कि आपने देखा था कि मैं पेकिंग कर रही थी और उसके बाद में आगे थे और मैंने उनको बहुत समझाने की कोशिस करी इतनी मैंने उनको समझाया क्यार आप ऐसा मत करो मत करो अपना दिस्ता खराब मत करो लेकिन वो नहीं माने और और पर बेशेर दिया मेरे मंपी की घर पे और एने सुवार ससुजी को पज़ें चल लेंगे मंपी की घर पे जिससे कि मुझे बैसा फिल नहीं होगा और मेरी मामी को भी ऐसा फिल नहीं होगा कि बैटिया के लिए लेकिन उन्होंने मतलब कि अपनी मां को पूछा यानि मेरी साथ को पूछा कि यह बोल रही है कि तुम मेरे साथ में चल लो तो उनकी जो मा है सासुजी है उन्होंने साफ मना कर दिया उनको कि तुझे कहीं पर जाने की कोई जुरूत नहीं है यह जा रही है तुझे कहीं जाने की जुरूत नहीं है और कुकु को कोई भी नहीं लेके जाएगा और कुकु बस यहीं पर रहेगी तो फिर उन्होंने मेरे को बोला कि कुकु कहीं पर नहीं जाएगी और कुकु यहीं पर रहेगी तो फिर मैंने उनको बोल दिया था अगर कुकु को आप नहीं बेशते हो तो मैं भी नहीं जाओंगी फिर ये मा नहीं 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 यहां तक भी एक थपड़ की उन्होंने मेरे गाल पे मारा है और मुझे बोलेगी तु चली जा अकेली तु जा सकती है फिर अना मेरे मेरे मम्मे को फोन किया और फिर मेरे मम्मे ने सारी बाते उनसे करी है कि अगर मेरी बैटी स immortal है उसको साथ में बेजो तब चलो कोई वात नहीं तो ले जा इसको तुम मैं मेरी बेटी को अब लेके आई हूँ ही और मेरी скаж के गई हो और मेरे बहुत ज़यदा मेरे दिक्कत हो रही मैं क्या बता हूँ आपको और पैट दूख रा है इतना बेंकर बहुत ज़यदा मैं को इस ताइम पर प्रेग्नेंसी के अंदर आपको भी पता है कि कितनी बुरी हालत होती है लड़की की और इस हालत में उन लोगों ने मुझे अकेला छोड़ा है मतलब मेरी जिन्दीगी में मैं कभी यह बात नहीं बोल सकती हूँ आप मेरा ये वीडियो देखरे हो तो खुश हो ना आप तो अपना रिस्ता खराब करके आप तो खुश हो ना मेरी लाइफ बरभात करके आप तो खुश हो खुश रह ना बस लेकिन मैं भी जुकने वाली तो नहीं हो सकत्तूं मैं भी नहीं जुकूंगी यह ध्यार में रखन आपसे मेरे ऍे छोती राट रिया और यह रॉना इन लेडिस की बोली है जब तक को आप मेरे को मनाने नहीं आओगी मेरे घर पर जब तक मेरे को यह नहィ Some तब तक मैं कई पर फिने जाहूँंगी आज आपको इस बच्ची के चुक्त मेरे पेत्व में इसकी आफको थोड़ी वह तो नहीं हुई कै変 और जलो ठीक को तो अब Comics करना था बट्रीस अभी थो फोड़ी टैंस नहीं होने च्रवाइध थी न एहांने हम इत्लों Belum कि एमेन आप को कितनी ही बाहर में आपको बोला गिसके चक्कर में कोई बात ने आप खुश है ने अपनी मम्मी के साथ मेरा क्या है मैं तो रहां लूगी आपकी माँ है वेसे मेरी भी तो मम्मी है ना और मेरी लाइस मेरी लिखा एदर दर तो मैं सायन करूंगी लेकिन खुश मैं नहीं हुना तो खुश तुम भी नहीं रहोगे वासे ध्यान रखना तो किसी का दिल इतना भी मत दुखा हो याँ क्या भी गड़ा मैंने आपका कभी कुछ नहीं माँगा मैंने आपसे कभी कुछ नहीं माँगा मैंने आप वाप को पताए कि वो टाइम बहुत खड़ा था यार ऐसा टाइम कोई की लाइक में भी नहीं तो मैं थोड़ा सा मेरी मम्मी का घर आपको दिखाती हूं फिर आपको ऐसा लगेगा कि यहां अपने घर में है तो यह देख लो यह मेरी मम्मी का घर है यह बगीचे वों है आप देख सकते हो अभी यह भी खराब हो गए है और यहाँ पर मम्मी रम चाई पिया करते थे वही चीज़े हैं सारी लेकिन आज मम्मी के सामने कैसे रो यार कैसे बताऊ उसको वो खूद इतने दुखी है कैसे मूँ लेके जाऊ उसके सामने मैं कैसे मेरा दर्द बताऊ मैं मेरा दर्द के वर आप लोगों कोई बता सकते हूं बटर कैसे मेरी मा को बोल यार वो खुद बहुँ ज़्यादा दुखी है मेरे पापा भी नहीं है मेरा भाई भी ऐसे बरबाद है उस मा के उपर क्या बेटते हो यार इसलिए मैं मेरा दर्द ओनली फोर आप लोगों को बताऊंगी और आप लोगों को बता भी रही हूं और आप लोग मुझे सपोर्ट भी कर रहे हो कल मैं जाओंगी डॉक्टर के पास में दिखाने के लिए उसका भी मैं वीडियो बनाऊंगी आपके सामने आप देखना कल मैं जाओंगी कि मेरी बोड़ी में क्या है क्या नहीं है मुझे बहुत कम जोरी मुझे फील हो रही है लेकिन दिख लाइफ मेरी बरबाद हुई है लाइफ तुमारे भी बरबाद हुई है सावंत ऐसा नहीं है कि मैं अगर मैं दुखी हूं तो तुम दुखी नहीं आसे तुम्हारा मेरा कोई भी रिस्ता नहीं है, सारे रिस्ते थे, वो खतम हो चुके हैं, मैं मेरे मम्मे के घर पर आ चुकी हूँ, तो बस दोस्तों मेरी ज्यादा capacity नहीं है अभी बोलने की, और मेरा जो भी वीडियो होगा, मैं कर लाओंगी, टाइम कोई fix नहीं है, आपको कोई टाइम पता नहीं है मुझे कि मेरा कौन से टाइम पर वीडियो आ जाई, बस आएगा, मेरा डेली वीडियो आएगा, इतना मुझे पता है, बट कब आएगा, क्योंकि कल मैं डॉक्टर के पास जाओंगी, चेक करवाओंगी, क्योंकि मेरी हालत बहुत खराब हो रखी ह तो जो भी नई सब्सक्राइबर जो मुझे देख रहे हैं, उनका दिल से धन्यवाद कि आप लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया, मुझे मोटिवेट किया है, और मुझे आप सब्सक्राइब कर रहे हो, तो उनसे मुझे कोई पैसा नहीं मिलता, बट एक मोटिवेट है जो मुझे मिल रहा है और आप दुख्य मत हो ना दो को मेरी लाइब बरबाद हुई है कोई बात नहीं कभी कभी लाइफ में दुख भी आना चाहिए जिसे पता होता है इनसान को कि हां भाई इस दुख के टाइम पे कौन अपने साथ दे रहा है को नहीं दे रहा लेकिन ये द हुआ है कैसे दुख की हो जाएगी गई अफ्टि दुख की हो जहीं अभी तुन नहीं जा सकती लेकिन मम्य अंदर है मम्य उसक बैख है मम्य और यां हुआ यां मममी सो रही और थो अब याप जीया पडूसी तो यह सबनी क्रोड सब्सक्रत से आठेश। वह रोए रोगोरियो थो सब्सक्राइब करें के यूज को आठेश्य पारने कोलाम को यूजू शुर पाती हो। कोई बात नहीं मैं मम्मी की सामने नहीं रोऊंगी और इस ट्रोंग बन के दिखाऊंगी मैं भी और कल मैंने देख तो जोनों की कमेंट पर रेड़ किये थे कि यह फेक नाटक कर रही है यह कोई भी अपने माय के नहीं जाएगी तो आप देख लो यह वह बगीचा है जो खराब हो चुका है यह सब मम्मी के मकान आपने पहले वाली वीडियो में आराम से देख रखे हैं तो यह मम्मी के मकान है यह देख लो आप न सब मम्मी के मकान है तो आसू पहुंच लेती हूं मैं इदें जाओओ तो इपक लोग मेरा वीडिट करना चाहूंगी आप लोग मेरा वेट कर रहे थी कि सब्म होट 필요 है यहकुम सपोर्ड कर से हुए ईतना लोग मुझे नई नई सबस्क्राइब कर रहे हैं तो आपका थैंक्यू सअ मच और बस मैं यह चाती हूं कि आप लोगों मुझे सपोर्ट करो जिसे कि मैं थोड़ी मोटिवेट हो सकूँ और थोड़ी स्ट्रॉंग बन सकूँ और उन लोगों को अपनी उकात भी दिखा सकूँ तो बाई मैं चलती हूं और जो मेरी मम्मा है वो मैं आपको कल दिखाऊंगी अभी यह अभी यह फेस लेक मैं चो बाई गईस